नमस्कार साथियों, हिंदी भाषा का एक चैप्टर माँ सरस्वती को याद करके हम लेते हैं। संधि सीधा ही पढ़ेंगे, कोई किंतु परंतु नहीं। दो बहनों की कहानी और अपना जो बिंदु है वो होगा Sandhi Sandhi सन्धि में भी स्वर संधि जो अपना चैप्टर है वो है स्वर संधि। और स्वर संधि के भी जो दो भेद हैं अपने, वो है पहली गुण संधि और दूसरी है वृद्धि संधि। कोई किंतु परंतु ज़्यादा दिमाग पर जोर डालते हुए नहीं पढ़ेंगे। संस्कृत में सूत्र आदि चलते हैं, लेकिन एक बार इसका जो बेसिक नॉलेज है उसी से हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। देखो, खेल खेल में सीखो, यानी इनको गुण संधि को और वृद्धि संधि को हमें खेल खेल में सीखना है। तो इन दोनों को हम संज्ञा दे देते और वो संज्ञा है दो बहन। ये दोनों आपस में क्या है? बहन है। छोटी बहन है गुण संधि, जिसको हम कह सकते हैं, देखो नाम से ही दिख रहा है, वृद्धि यानी बढ़ना, तो ये अपनी कौन सी बहन हो जाएगी? बड़ी बहन। इतनी सी कहानी आपको याद रखनी है कि गुण संधि छोटी बहन है और वृद्धि संधि बड़ी बहन है। चाहो तो इनके नाम भी निकाल सकते हो, रमकुड़ी और झमकुड़ी। यहाँ हमारा आशय है कि ये हमें किसी भी प्रकार से याद हो जाए, रटना नहीं पड़े। तो देखो यहाँ तक की बात क्लियर। दो बहनों की कहानी हम पढ़ रहे हैं। एक रमकुड़ी जो छोटी बहन है, जो अपनी व्याकरण की भाषा में गुण संधि कहलाती है, और एक झमकुड़ी जो बड़ी बहन है, वृद्धि संधि कहलाती है। अब देखो इसके बाद हम बात करें तो इनकी परिभाषा लेते हैं सीधे सीधे तौर पर परिभाषा जिसको कि हम कभी भूलें नहीं, तो पूरी तरह ध्यान देना। छोटी बहन कौन? रमकुड़ी अर्थात गुण संधि। और बड़ी बहन कौन? वृद्धि संधि अर्थात जमकुड़ी।
ये रमकुड़ी और झमकुड़ी, रमकुड़ी को आर से समझ ले और जमकुड़ी को जे से समझ ले। रमकुड़ी और झमकुड़ी, छोटी ये है बड़ी वो है। अब दोनों का संबंध हमने बनाया सिस्टर यानी बहन है, दोनों बहन है। तो सीधी बात है, सभी जानेंगे दोनों के मम्मी पापा सेम होंगे या अलग अलग होंगे? सेम होंगे। तो इसकी मम्मी ए और पापा आ, लगा दो प्लस का चिन्ह। इसके भी मम्मी और पापा ए और आ। यहां तक की बात क्लियर। दोनों बहन है, दोनों के मम्मी पापा आ गए ए और आ। अब जो रमकुड़ी है वो हमें पहले ही पता है क्या है, छोटी। तो ये करेगी छोटे स्वरों का काम और ये बड़ी है तो ये करेगी बड़े स्वरों का काम। तो छोटे स्वर पहले लिख देंगे। ए आ के बाद क्या आता है, ई, उ और री। ये तो हो गए आपके छोटे स्वर। और बड़े स्वर हो गए ए, आई, ओ, औ। यहां तक की परिभाषा क्लियर हो जानी चाहिए कि छोटे स्वर आएंगे तो छोटी बहन कार्य करेगी और बड़े स्वर आएंगे तो बड़ी बहन कार्य करेगी। यहां से हम इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि स्वरों को क्रमबद्धता के साथ लिख दीजिए आप। ई के साथ बड़ी ई, उ के साथ बड़ा उ, री बड़ा संस्कृत भाषा के अंतर्गत आता है, जो अल भी यहाँ हम हिंदी भाषा की बात कर रहे हैं तो क्रमबद्धता से लेंगे ए आ ई ई उ उ री, मम्मी पापा को छोड़ दे ए आई ओ औ, क्रमबद्धता से भी हम लगा सकते हैं। अब देखिए छोटी बहन तो कार्य करेगी कि ए आ के बाद में यदि ई ई आए तो ये किस में बदल देगी, ए में। उ उ आए तो ओ में, और री आए तो और में। यहां तक की परिभाषा क्लियर। परिभाषा, हमारा ये जो वीडियो बनाने का मकसद है कि हमें परिभाषा याद हो। वृद्धि संधि की बात करें तो ए आ के बाद में ए आई आता है तो बदल करके हो जाता है आई, और ओ औ आता है तो बदल करके हो जाता है औ।
यहाँ से हम इस प्रकार से भी सीख सकते हैं कि छोटी बहन ने छोटा कार्य किया, अर्थात ए आ के बाद में ई ई आने पर ए बनाया और किसको ट्रांसफर कर दिया, बड़ी को। ए आ के बाद में उ उ आया तो ओ बनाया और किसको ट्रांसफर कर दिया, बड़ी को। इस प्रकार से भी हम इसको तैयार कर सकते हैं। अब एक एक उदाहरण हम ले लेते हैं, इसी को बड़े रूप में याद कर लीजिए। जो छोटा रूप है वो अपना यही होता है। इस प्रकार से छोटी बहन गुण संधि और बड़ी बहन वृद्धि संधि की परिभाषा अपने यहाँ क्लियर होती है। एक एक एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ समझाता हूँ। देखो, जैसे एक एग्जाम्पल है अपना उपेंद्र, तो उप धन इंद्र, ए प्लस ई, ए कहाँ से आया और ई कहाँ से आया ये हमें ध्यान रखना है। फिर हमें परिभाषा पर जाना है कि ए के बाद में यदि ई आ रहा है तो क्या बनेगा, क्या बन जाएगा अपना ए। और फिर तोड़ेंगे तो प में से ए निकलने पर अपने पास आधा प और ई निकलने पर न द्र, बीच में जो आने वाला है वो ए, जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा उपेंद्र। ये आपके गुण संधि ई का एग्जाम्पल, यानी एग्जाम्पल हम और भी लेंगे। ओ, ओ के लिए देखें तो परोपकार ले लें, जैसे परोपकार। एक बात और मित्रों, यहाँ मैं संधि करना बताता हूँ आपको, यानी एक तो सीधा करें, किताबों में देखें, एक यदि अपना बिना पढ़ा हुआ एग्जाम्पल भी यदि एग्जाम में आ जाता है तो उसके टुकड़े कैसे करते हैं, तो संधि कैसे करेंगे वो देखें।
परिभाषा के क्लियर होने के बाद हमें जैसे एक सीधा सा एग्जाम्पल मैं लेता हूं, फिर सरल से कठिन की ओर चलेंगे। परोपकार, एक तो हमें पूछ लेता है परधन उपकार, परधन उपकार बराबर परोपकार, ये पढ़ा हुआ है अपना परोपकार। कौन से संधि? र में क्या मिला हुआ है? ए, प्लस आगे क्या है? उ। ए के बाद उ आने पर जो वर्ण बनता है वो क्या बनता है? ओ। और ओ कौन से संधि में आता है? गुण संधि, अर्थात छोटी बहन। तो ये तो अपनी परिभाषा तक क्लियर हो जाता है, लेकिन साथ में हमारी परिभाषा ये कहती है कि आ के बाद में उ आए तो भी अपना क्या बनता है? ओ। तो फिर यहाँ ए ही क्यों हो? एक तो इस बात को देखना है। तो इसके लिए हमें सार्थक शब्द को ढूंढना होता है। सार्थक शब्द, इस बात का विशेष ध्यान रखें। सार्थक शब्द पर या परा, जो भी सार्थक होगा वही अपनी नियम बनेगा। खैर, इस वीडियो के अंतर्गत एग्जाम्पल समझाना मकसद नहीं था, आपको सिर्फ गुण संधि और वृद्धि संधि की परिभाषा आपके तैयार हो जानी चाहिए। एक एग्जाम्पल वृद्धि संधि का भी यदि हम ले लेते हैं तो वृद्धि संधि का एग्जाम्पल है ये दो, एक वृद्धि संधि का एग्जाम्पल और ले लेते हैं। जैसे अपने पास है एकैक, इसको तोड़ना है अर्थात संधि विच्छेद करना है। वो परिभाषा हमारे दिमाग में होनी चाहिए, भाई मम्मी पापा के बाद में ए आके बाद में ए आई हो तो आई हो जाता है, और ओ औ हो तो औ हो जाता है। ये परिभाषा अपने दिमाग में है तो फिर व्याक-, हिंदी व्याकरण बिल्कुल भी कठिन नहीं है। देखिए कैसे तोड़ें, कैसे तोड़ें, यही है मेन काम। सबसे पहले शब्द को खंड से तोड़ेंगे, जैसे ए क आई क अ, एकैक। उसके बाद जो बीच वाला वर्ण है, संधि शब्द के बीच में हुआ करती है, तोड़ने के लिए अलग वीडियो बनाऊंगा मैं, उसमें विस्तृत रूप से बताऊंगा। उसके इस तरफ एक और इस तरफ क बच गया। अब हमें इस आई को ढूंढना है, आई कहाँ आया, तो आई कहाँ आता है, वृद्धि संधि के अंतर्गत आता है आई। वहां परिभाषा मांगता क्या है ये, वो देखो कि मुझे पहले तो दे दो ए या आ। परिभाषा क्या कहती है, पहले तो दे दो ए या आ और बाद में दे दो ए या आई, तो मैं आ जाऊंगा। ये ए आई कहता है मुझे पहले तो ए या आ दो, बाद में आई या आई दो। तो यहां दो बार लिखना चाहिए हमें, एक बार एक ए देंगे तो पूरा कर देंगे और आ देंगे तो एक का, जो सार्थक है वो चुन लेंगे, क्या बन जाएगा एक। और इधर भी दो करेंगे, एक बार एक और एक बार एक, जो सार्थक है वो चुन लेंगे तो अपना इधर भी हो जाएगा एक, अर्थात एक प्लस एक बराबर <clears throat> क में ए प्लस आगे ए, क्या बन जाएगा आई। और अपना जो बनेगा स्वरूप वो है क में से ए निकलने पर एक बना है क्या आई, किसका बना है ए का, आगे सिर्फ क्या शेष रहा है क, जोड़ेंगे क्या बन जाएगा एक कई। अर्थात <clears throat> इतना रफ कार्य यदि हम कर लेंगे तो आराम से कोई भी अनजान शब्द भी अपन हमारे सामने आएगा तो हम आराम से उसका संधि विच्छेद कर सकते हैं। संधि विच्छेद के लिए नेक्स्ट अलग से वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो में यदि आपको इतना भी आ जाता है कि गुण संधि और वृद्धि संधि की परिभाषा क्या होती है, तो वीडियो बनाने का मेरा ये मकसद सफल हो जाता है। आशा है एक से दो बार देखोगे तो समझ में आ जाएगा। जय हिंद, जय भारत।